नमस्कार आप इस वक्त इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म इंडिया न्यूज नेशनल देखना शुरू कर चुके हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में एक बॉर्डर लाइन है जिसे डियूरेंड लाइन कहते हैं जिस तरीके से हिंडुस्तान और पाकिस्तान के बीच में लाइन ऑफ कंट्रोल है इसी तरीके से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो बॉर्डर लाइन है वो डियूरेंड लाइन उसे कहते हैं इस डियोरन लाइन पर जो तालिबानी लड़ाके हैं उनके बीच में और दूसरी और जो पाकिस्तानी आरमी है जो पाकिस्तानी सेनिक हैं उनके बीच में पिछले दो तीन रोज से लगा तार गोली बारी हो रही है मोटार दागे जा रहे हैं गोले दागे जा रहे हैं अब ज़रा ये समझने की कोशिश कीजिए कि वो पाकिस्तान जिसने पूरी मदद की तालिबान की कि अफगानिस्तान में उसकी सरकार बन जाए और आकरकार बन भी गई अब उसी पाकिस्तान के उपर ये तालिवानी लड़ाके हमला क्यों कर रहे हैं उसी पाकिस्तानी सेना को क्यों अपना निशाना बना रहे हैं ये तस्वीरे देखिए आप ये तस्वीरे जो है वो उन तालिवानी लड़ाकों की है और ये लगातार जो धमकी दे रहे हैं कुछ-कुछ बोलते हुए नजर आ रहे होंगे आपको ये कि पहाड की ओर उपर की ओर देख करके ये कुछ बोल रहे हैं ये असल में एक डूरन लाइन जो है जो बॉर्डर है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में वहाँ पर जो पाकिस्तानी सैनिक मौझूद हैं उनको ये धमका रहे हैं उनको ये कह रहे हैं कि यहां से चले जाओ ये जो आप बाड़ बंदी कर रहे हो असल में बॉर्डर लाइन पर वो बाड़ लगा रहे हैं फैंसिंग कर रहे हैं फिट उची फैंसिंग हो रही है बाड लगाने की कोशिच हो रही है तो उनको ये धमका रहे हैं कि ये बाड बंदी बंद कीजिए और यहां से चले जाएए वरना आपके साथ युद्ध करेंगे हम और हमको एक तरीके से पाकिस्तानियों के साथ युद्ध करने में ज्यादा मज़ा आता है तो इस तरीके से ये धमकी दी जा रही है तालिबानी लडाकों के द्वारा पाकिस्तानी सैनिकों को तो अब ये सवाल तो समझने का बनता है कि आखिरकार जिस पाकिस्तान ने तालिबान की पूरी मदद की अफगानिस्तान में वो सत्ता में आ जाए अब वह तालिबानी लड़ा के पाकिस्टानी सेनिकों को गोलिबारी का शिकार बना रहे हुए धंका रहे तो समझने के लिए असल में हमें थोड़जा इतिहास के पन्नों को पलटना होगा हमें थोड़जा पीछे जाना यह बात करीब करीब 1849 की है उस समय हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक ही हुआ करता था पाकिस्तान हिंदुस्तान का ही हिस्सा था और ब्रिटिशर्स का जो कबजा था वो पूरे हिंदुस्तान पर था पूरे भारतिय उपमाधरीब पर और भारतिय उपमाधरीब के आगे जो अगला देश था वो था अफगानिस्तान अफगानिस्तान के आगे दूसरी ओर सोबियत संग था तो एक तरीके से दो बड़े मुल्क जो हैं उनके बीच में ये अफगानिस्तान एक छोटा कंट्री बना हुआ था जिसे की बफर स्टेट कहते हैं बफर स्टेट दो बड़े पीच में एक छोटा साई स्टेट तो एक तरफ से सोवियत संग और दूसरी तरफ से ये जो ब्रिटिशर्स जो हैं ये कबजा करना चाहते थे अफगानिस्तान के ऊपर तो हुआ ये कि 1849 में ब्रिटिशर्स ने अफगानिस्तान में अपने सैनिकों को भेज दिया कि जाए और जा करके कबजा कर लीजिये लेकिन हुआ क्या अफगानिस्तानिक जो हैं वो पहाड़ी इलाकों में लड़ने के माहिर होते हैं उन्होंने ब्रिटिशर्स को गाजर मु गए लेकिन इस हार को ब्रिटिशर्स कैसे पचा पाते उन्होंने इंतिजार किया खुद को फिर से तैयार किया और तीन दशक बाद करीब करीब 30 सालों के बाद उन्होंने फिर से अफगानियों पर अटेक कर दिया लेकिन इस बार ये जो दूसरा एंगलो ब्रिटिशर्स वार हुआ इसमें जो बिटिशर्स हैं उनकी जीत हो गई उन्होंने अफगानिस्तान पर कबजा कर लिया लेकिन वहां पर उन्होंने खुद अपना कोई आदमी ना बिठा करके सक्ता में उन्होंने वहां पर एक कठपुतली सरकार बिठा दी अब्दुर्रह्मान खान को वहा भारतियों उपमाद्रीप के बाद जो अफगानिस्तान है उसमें बिटिशर्स का कबजात हो गया लेकिन बिटिशर्स को हमेशा इस बात का डर रहता था कि कहीं अफगानी फिर से खड़े ना हो जाएं और वो जो भारतियों उपमाद्रीप में जो बिटिशर्स हैं उनको क एक खत्रा ना पैदा हो जाए इसलिए उन्होंने क्या काम किया उन्होंने एक समझोता किया अब्दुर्गफान खान के साथ यानि अफगानिस्तान के साथ और उन्होंने भारतिय उपमाद्रीप और अफगानिस्तान के बीच में एक सीमा रेखा निर्दारित कर दी किसाब य लाइन है यह बॉर्डर लाइन है अफगानिस्तान और भारतियों महाद्रीप के बीच में अब इस यह जो समझाता हुआ यह समझाता हुआ अब्दुर्रह्मान खान और सर हेंडरी मॉर्टिमर ड्यूरंड के बीच में यह पूरी 2700 किलोमीटर की एक रेखा है जो चीन से शुरू होती है और अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों से होते हुए इरान तक जाती है इस 2700 किलोमीटर की रेखा कोई ड्यूरंड रेखा कहते हैं अब यह समझाता तो हो गया अब इस समझाते के बाद असल में था क्या कि जहां पर यह रेखा खीची गई ड्यूरंड रेखा जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान को अलग करती है वहां पर ज्यादातर लोग जो है वो पश्तून और पंजाबी हैं अब पहले तो एक जैसे इलाके में रहते थे लेकिन जैसे यह ड्यूरंड रेखा खीच गई तो आधे भारतियों मादरीप में आगे पश्तून और आधे चले गए अफगानिस्तान की तरफ पहले यह लोग जब यह ड्यूरंड रेखा नहीं थी तो बेजिजक एक दूसरे के घर में आया जाया करते थे रिष्टेदारियां होती थी शादियां होती थी आवा गमन बड़ 47 में भारत का बटवारा हुआ पाकिस्तान अस्तित्यों में आ गया तो हुआ यह कि वो जो ड्यूरंड रेखा थी वो जो बॉर्डर बना था अफगानिस्तान और भारतिये उपमादरीप के बीच में अब वो बॉर्डर चला गया अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच म तो यहां से जड़ शुरू होती है कि वो जो पष्टून लोग है जो इस डिरेंड रेखा के पास में रहते हैं जाधातर वो लोग एक तरीके से यह मानते ही नहीं कि यह डिरेंड रेखा कुछ है वो तो यह मानते हैं कि यह दो भाईों के बीच में एक निराधार बटवारे की लाइन तयार कर दी है वो इस बात को बिलकुल खारिज कर देते हैं कि ये डिरेंड रेखा कुछ है अब इसी बात की लड़ाई है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में तो वो जो पश्टून लोग हैं जो अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दो हिस्सों में बढ़ गए हैं वो लगातार इस पश्टून स्टेट की मांग करते हैं कि साब ये पश्टून स्टेट अलग है इसको अलग कर दीजिए अब इसी बात का भी बात है आपको ध्यान होगा जब पीछे अगस्त के महीने में तालिबानी लडाके लगातार पाकिस्तान अफगानिस्तान में दाखिल हो रहे थे पाकिस्तानी सरकार ने इसी इमरान खान की सरकार ने पूरी मदद की थी इन तालिबानी लडाकों की अफगानिस्तान की सरकार वहां से भाग कड़ी हुई और उसके बाद वहां पर तालिबान का कबजा हो गया और आज की तारीख में तालिबान वहां पर राज कर रहा है हुआ ये है कि इस खत्रे से बचने के लिए कि ये तालिबानी लड़ाके जो है जो पश्टून है वो पाकिस्तान के लिए कोई बड़ी मुसीबत ना खड़ी कर दें सरहदी एरिये में तो पाकिस्तान की सरकार जो है वो दियूरंड लाइन पर फैंसिंग कर रही है यानि बाडबंदी कर रही है तारबंदी कर रही है तेरे फुट उंचे-उंची तारे लगाई जा रही है इसी को ले करके लगातार जो है ये जो अफगानी लड़ाके हैं जो तालीमारी लड़ाके हैं वो पाकिस्तान की सरकार को चेताते हैं अब सोचिए बीते रविवार को पाकिस्तान के अंदर OIC की मीटिंग हो रही थी, OIC बोले तो Organization of Islamic Corporation, यानि फुरी दुनिया में 57, 57 कंट्री हैं मुस्लिम जो इस OIC के हिस्से हैं, उनके विदेश मंत्रियों की मीटिंग बुलाई थी पाकिस्तान ने, और पाकिस्तान में मीटिंग हो रही थी, और दूसरी तरफ ऐसी गोली बारी हो रही थी बॉर्डर पर, तो ये लगातार गोली बारी हो रही है, और पाकिस्तान जो की तालिबान के लिए बहुत बड़ा हितैशी है, मददगार है, लेकिन अब वही तालिबानी लड़ाके जो हैं वो पाकिस्तान के लिए मुसीबत बन रहे हैं अमूमन एक कावत कही जाती है कि जब पडोसी के घर में आग लगे तो हमको क्या करना चाहिए हमें बचाव के रास्ते खोजने चाहिए लेकिन पाकिस्तान है वो तो कभी सुदरता नहीं अफगानिस्तान में क उसी के लिए मुसीबत बन रहे हैं जब से तालिबानी सत्ता में आये हैं उसके बाद से कई हमले ऐसे हो चुके हैं जो जिसमें पाकिस्तानी सैनिकों को पाकिस्तानी पुलिस को निशाना बनाया गया है और ये जो तालिवानी हैं जो पाकिस्तान को निशाना बनाते हैं इसको पाकिस्तान कहता है बैड तालिवान और वो तालिवानी जो उसके लिए सोचते हैं उसको वो कहता है गुड तालिवान अब ये साब बैड तालिवान और गुड तालिवान ये पाकिस्तान का ही खड़ा किया हुआ है तो बोए पेड बभूल के आम कहां से खाए कुल मुला करके पाकिस्तान वही सामना कर रहा है उसी इस्तिती का सामना कर रहा है जो उसने खुद की बोई हुई है बेराल ये मामला अगर ऐसा नहीं दिखता कि ये बहुत जल्दी सुलज जाएगा करीब करीब 90% सरहदी इलाकों पर बारबंदी हो चुकी है 10% इलाका अभी बचा हुआ है ऐसा क्लेम करती है पाकिस्तानी सेना, पाकिस्तानी सरकार लेकिन उस 10% इलाके पर ये जो तालिवानी लड़ाके हैं वो बारबंदी होने नहीं दे रहे हैं और जहां भी इनको मौका मिलता है ये फौरण वहां से तार बार सब कुछ उठा लेते हैं और पाकिस्तानी सेनिकों को मार बगाते हैं और वो सारे बार, तार सब उठा करके अपने कबजे में ले लेते हैं तो ये लड़ाई अनवरत जारी है और आगे भी यूहीं जारी रहेगी बहराल पाकिस्तान को लेकर के आपकी राय क्या कहती है इसको आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा आपको ये जानकारी, ये वीडियो कैसा लगा इसे लेकर के भी आप कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर साजा कीजिएगा और इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुचाईएगा नमस्कार